इस ट्यूटोरियल में प्रयुक्त रोगी जानकारी केवल सामान्य सूचना के लिए है। हमने सार्वजनिक स्वास्थ्य दिशा निर्देशों के अनुसार गुमनाम रोगी डेटा का उपयोग किया है। नमस्कार। यह वीडियो आपको एक्सपीडियम मेडिकल बिलिंग सॉफ्टवेयर की विभिन्न प्रक्रियाओं से अवगत कराएगा, जिसमें शामिल हैं प्राथमिक व्यावसायिक दावा, प्राथमिक संस्थागत दावा बनाना, माध्यमिक व्यावसायिक या संस्थागत दावा बनाना और दावा क्लोनिंग। एक्सपीडियम मेडिकल बिलिंग में लॉग इन करें। एक्सपीडियम में दावा बनाने के तीन तरीके हैं। पहला तरीका है एचसीएफए और यूबीजे4 फॉर्म में सारी जानकारी मैन्युअली भरकर दावा बनाना। दूसरा तरीका है ईएसबी से दावा भेजना, पर यह सिर्फ प्राथमिक व्यावसायिक दावों के लिए है। तीसरा तब होता है जब दावे ईएमआर से पेलोड के रूप में आते हैं। प्राथमिक व्यावसायिक दावा बनाना। चलिए एक प्राथमिक व्यावसायिक दावा बनाते हैं। नया दावा के अंतर्गत ड्रॉप डाउन सूची से प्राथमिक पेशेवर जोड़ें चुनें। स्क्रीन सीएमएस 1500 या एचसीएफए 1500 फॉर्म जैसी दिखती है, जिसमें 0 से 33 तक क्रमांकित मानक बॉक्स हैं। स्क्रीन के निचले हिस्से में अतिरिक्त एक्सटेंशन फील्ड भी हैं। स्क्रीन कई लुकअप विकल्प देती है, जो संबंधित फील्ड को स्वतः भरती है। उदाहरण के लिए, राज्य जैसे फील्ड में मान्य राज्य कोड दिखाए जाते हैं, हाँ या नहीं चुनने वाले फील्ड और इसी तरह के अन्य प्रारूप भी हैं। कुछ हिस्सों में टूल टिप्स अतिरिक्त जानकारी देते हैं और आप दावा आंतरिक नोट्स से नोट जोड़ सकते हैं। गोपनीय चेक बॉक्स चुनकर दावे को गोपनीय बनाएं। यह विकल्प सिर्फ सार्वजनिक स्वास्थ्य क्लिनिक के लिए है। एम्बुलेंस दावों के लिए एम्बुलेंस चुनकर दावा स्तर की जानकारी भरें। अगर किसी सेवा लाइन के लिए अलग एम्बुलेंस विवरण चाहिए तो उस लाइन के एएमबी लिंक पर क्लिक करें। बॉक्स टू के पास मरीज का नाम खोजने के लिए क्लिक करें। मरीज का नाम, उपनाम या जन्म तिथि डालें और खोजें। फिर चुनकर ओके पर क्लिक करें। मरीज की जानकारी खोजने पर बॉक्स 0 से 13, 26 और 27 अपने आप भर जाएंगे। अगर भुगतानकर्ता की जानकारी नहीं है तो लुकअप से भरें। भुगतानकर्ता आईडी चुनने से सीएफआई फील्ड भर जाएगी। आप ड्रॉप डाउन से सीएफआई खुद भी चुन सकते हैं। स्वभुगतान, कागज या अनुबंध दावों के लिए उन्हें खोजें।
फिर दावा चुनें, जानकारी भरें और जमा करें। अगर मरीज का डेटा नहीं है तो सब खुद भरें। बॉक्स चौदह या बीस का विवरण भरें अगर उपलब्ध हो। बॉक्स 21 में रोग कोड डालें या लुकअप से भरें। लुकअप विंडो में ICD-9 या ICD-10 चुनें। बॉक्स 22 और 23 का विवरण भरें अगर हो तो। बॉक्स 24 में सेवा तिथि, शुरू और अंत दिनांक डालें। सेवा स्थान, प्रक्रियाएं चुनें या लुकअप से भरें। सेवाएं या सामग्री, संशोधक, निदान सूचक, शुल्क, दिन या इकाइयां डालें। सेवा पंक्तियां जोड़ या हटा सकते हैं। शुल्क भरने और कुल राशि गणना के लिए पॉपुलेट फी का प्रयोग करें। नोट्स जोड़ने के लिए लाइन नोट्स, नैरेटिव या सीओबी आइकन पर क्लिक करें। बॉक्स 25, 26, 27 का विवरण भरें अगर खाली हैं तो। बॉक्स 28 में रेंडरिंग प्रदाता विवरण भरें और बॉक्स 32 में सुविधा विवरण भरें यदि दोनों फ़ील्ड रोगी जानकारी से नहीं भरे गए हैं। बॉक्स 33 में दावा जमा होने पर सिस्टम स्वतः बिलिंग या रेंडरिंग प्रदाता विवरण भरता है जो केवल पठनीय होता है। कुछ फ़ील्ड जैसे बॉक्स 33 और 25 अभ्यास या क्लिनिक खाता सेटअप से डेटा लेते हैं। बॉक्स 21 में रेंडरिंग या सेवा प्रदाता चुनने पर फ़ील्ड 24i और 24j सेटअप से प्रदाता जानकारी से भर जाते हैं। बॉक्स A1 भरें। वर्गीकरण कोड एनपीआई विशिष्ट है और बॉक्स 30 में मौजूद एनपीआई के आधार पर दिखाया जाएगा। यदि उपलब्ध हो तो बॉक्स A2, A3, A4, A5 और H6 का विवरण दर्ज करें। बॉक्स 32A और 33A विवरण बॉक्स 32 और 33 की जानकारी से भरे जाते हैं।
एसएफएस डेटा फ़ील्ड केवल सार्वजनिक स्वास्थ्य क्लिनिक खातों के लिए उपलब्ध हैं। eMB में ड्राफ्ट के रूप में सहेजें सुविधा है, जहाँ उपयोगकर्ता आंशिक दावा जानकारी डाल सकते हैं, उसे ड्राफ्ट के रूप में सहेज सकते हैं और पूरा दावा जमा करने से पहले कई बार संशोधित कर सकते हैं। यह सुविधा प्राथमिक और द्वितीयक पेशेवर दावों के साथ साथ प्राथमिक और द्वितीयक संस्थागत दावों के लिए भी उपलब्ध है। आप इन ड्राफ्ट को खोज दावा ड्राफ्ट के माध्यम से एक्सेस करके भी प्रबंधित कर सकते हैं। सभी आवश्यक जानकारी भरने के बाद दावे को ड्राफ्ट के रूप में सहेजें या दावा जमा करें पर क्लिक करें और सिस्टम जमा किए गए दावे के लिए एक दावा आईडी तैयार करेगा। प्राथमिक संस्थागत दावा बनाना। चलिए एक प्राथमिक संस्थागत दावा बनाते हैं। ड्रॉप डाउन सूची से प्राथमिक संस्थागत जोड़ें का चयन करें। स्क्रीन UB04 form जैसी दिखती है, जिसमें मानक बॉक्स होते हैं। इसके अलावा, स्क्रीन के नीचे आपको अतिरिक्त विस्तार फ़ील्ड मिलेंगे। स्क्रीन कई लुकअप विकल्प देती है, जो स्वीकृत मानों से संबंधित फ़ील्ड को स्वतः भरती है। विशिष्ट अनुभागों में टूल टिप्स अतिरिक्त जानकारी देते हैं और आप दावा आंतरिक नोट्स विकल्प से नोट्स जोड़ सकते हैं। गोपनीय चेक बॉक्स चुनकर दावे को गोपनीय बनाएँ। यह विकल्प सिर्फ़ सार्वजनिक स्वास्थ्य क्लिनिक के लिए है। रोगी खाता संख्या के पास रोगी जनसांख्यिकी लुकअप पर क्लिक करें। रोगी का नाम या जन्म तिथि डालें और खोजें। चुनें और ओके पर क्लिक करें। रोगी जनसांख्यिकी लुकअप से रोगी की जानकारी, बीमा और भुगतानकर्ता विवरण अपने आप भर जाते हैं। अगर भुगतानकर्ता आईडी, नाम और पता नहीं है तो भुगतानकर्ता लुकअप से भरें। भुगतानकर्ता आईडी लुकअप से विवरण चुनने पर संबंधित सीएफआई फ़ील्ड भर जाती है। आप ड्रॉप डाउन सूची से सीएफआई मैनुअल रूप से भी चुन सकते हैं। स्व भुगतान, कागज़ और अनुबंध दावों के लिए भुगतानकर्ता आईडी लुकअप में स्वयं, कागज़ या अनुबंध खोजें। परिणामों से ज़रूरी दावा चुनें, आवश्यक जानकारी भरें और दावा जमा करें। अगर मरीज़ का डेटा एक्सपीडियम में नहीं है तो सारी ज़रूरी जानकारी मैनुअल भरें। बीमा प्रोग्राम, सुविधा प्रकार और आवृत्ति कोड चुनें। बिल का प्रकार सुविधा प्रकार और आवृत्ति कोड से बनेगा। स्टेटमेंट कवर अवधि की शुरू और अंत की तारीखें चुनें। भर्ती की तारीख और समय चुनें।
भर्ती का प्रकार, भर्ती का स्रोत और मरीज की स्थिति का कोड। अगर हो तो स्थिति कोड, घटना कोड, घटना अवधि कोड और मूल्य कोड मैनुअल भरें या लुकअप करें। सेवा लाइन सेक्शन में बॉक्स 42, 44 को मैनुअल भरें या लुकअप करें। उपलब्ध हो तो संशोधक जोड़ें। सेवा की तिथि से और तक दिनांक दर्ज करें। बॉक्स 40 और बॉक्स 41 दर्ज करें। सेवा पंक्तियाँ जोड़ें या हटाएँ। शुल्क भरने के लिए पॉपुलेट फी और कुल के लिए गणना करें। नोट्स जोड़ने के लिए सेवा पंक्ति नोट्स पर क्लिक करें। बिलिंग प्रदाता भरने के लिए लुकअप का उपयोग करें। दावा सबमिट करने पर प्रदाता को भुगतान स्वतः भर जाता है। लुकअप से सेवा सुविधा को पॉपुलेट करें। मुख्य डीएक्स और अन्य निदान कोड मैनुअल या लुकअप से भरें। लुकअप विंडो में ICD-9 या ICD-10 चुनें। बॉक्स 6874 के लिए विवरण मैनुअल या लुकअप से भरें। व्यक्तिगत प्रदाता विवरण लुकअप से पॉपुलेट करें। यदि उपस्थित प्रदाता समान है तो खाली छोड़ें। दावा सत्यापन के लिए जमा होते ही सिस्टम अपने आप भर जाता है। टिप्पणी, कोड, आरक्षित और अन्य विवरण दर्ज करें अगर उपलब्ध हों। एसएफएस डेटा फील्ड सिर्फ सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों के खातों में मिलेंगे। जरूरी जानकारी भरने के बाद दावे को ड्राफ्ट सहेजें या जमा करें। सिस्टम एक दावा आईडी बनाएगा। नए दावे में ड्रॉप डाउन से द्वितीयक पेशेवर या संस्थागत जोड़ें चुनें। प्राथमिक दावों की सूची देखने के लिए प्राथमिक दावा लुकअप लेंस पर क्लिक करें। यूजर प्राथमिक दावा लुकअप से दावे चुनकर द्वितीयक पेशेवर या संस्थागत दावे बना सकते हैं। फिल्टर विकल्पों से प्राथमिक, पेशेवर या संस्थागत दावे खोजे जा सकते हैं।
सभी चुनने पर लुकअप स्क्रीन पर पेशेवर और संस्थागत दोनों दावे दिखेंगे। नए द्वितीयक दावा फॉर्म के लिए प्राथमिक दावे से जानकारी खोजें और प्राप्त करें। सीओबी डेटा सहित जरूरी जानकारी द्वितीयक दावे में अपने आप भर जाती है। सीओबी फील्ड की जांच करें। जरूरी डेटा न हो तो प्राथमिक भुगतान दावे के पेपर ईओबी से भरें। सेवा लाइन स्तर पर सीओबी जानकारी दर्ज करें। सॉफ्टवेयर इसे दावा स्तर पर स्वतः एकत्रित करता है। दावे को ड्राफ्ट के रूप में सहेजें या सबमिट पर क्लिक करें। सिस्टम गायब डेटा या मान्यताओं की जांच करता है। अगर कोई समस्या हो तो पॉपअप नोटिफिकेशन दिखेगा। आप इस प्रक्रिया को दोहरा सकते हैं, एक एक करके गलतियां सुधारते हुए जब तक दावा सही न हो जाए। पोस्ट के प्राथमिक दावों से द्वितीयक दावे बनाने के लिए खोज दावे पर जाए। बीमा प्रकार को प्राथमिक या सभी चुनें। दावे की स्थिति को पोस्ट किया गया सेट करें और द्वितीयक लंबित फ्लैग को सक्षम करें। जरूरत के हिसाब से अन्य मानदंड भरें। खोजें पर क्लिक करें। नतीजों में हर दावे के लिए द्वितीयक दावा बनाने का आइकन दिखेगा। किसी प्राथमिक दावे का द्वितीयक दावा बनाने के लिए इस आइकन पर क्लिक करके Professional या Institutional द्वितीयक दावा चुनें। जरूरी बदलाव करके दावा जमा करें। दावा क्लोनिंग मौजूदा दावे की कॉपी बनाकर नया दावा जल्दी बना सकते हैं, जिससे समय बचता है। यह एक ही मरीज के अगले विजिट के दावे बनाने में मददगार है। खोज मेनू में जाकर ड्रॉप डाउन लिस्ट से दावे चुनें। प्रासंगिक खोज मानदंड दर्ज करें, क्लोन विकल्प दिखाएं और खोज पर क्लिक करें। दावा खोज परिणाम पृष्ठ हर दावे के लिए क्लोन या कॉपी आइकन दिखाता है। चुने गए दावे के लिए क्लोन या कॉपी आइकन पर क्लिक करें और व्यावसायिक या संस्थागत दावा चुनें। नया दावा स्क्रीन आपके चयन के अनुसार व्यावसायिक या संस्थागत दावा दिखाएगी। नए दावे में सेवा तिथि का फील्ड खाली होगा। आवश्यक तिथि भरें और जरूरी बदलाव करें। पुनर्वैधीकरण के लिए दावा जमा करें पर क्लिक करें। त्रुटिमुक्त दावा सफलतापूर्वक पास हो जाता है। सिस्टम द्वारा त्रुटियां चिह्नित की जाती हैं। त्रुटियों को सुधारने और सही दावा सुनिश्चित करने के लिए स्क्रबिंग दोहराएं। expEDIum सहायता में लॉग इन करें। प्राथमिक और द्वितीयक दावों के बारे में जानने के लिए मैनुअल के अध्याय आठ और नौ देखें। इस सत्र के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।